dying to आज हम सीखेंगे कि dying to का यूज़ किस तरह के वाक्यों में और किस प्रकार किया जाता है। तो इसकी पहचान के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि यदि हिंदी के वाक्यों में तरस रहे थे,तरस रहा था, मर रहे थे, मर रही थी और मरे जा रहे थे आए, तब हम इंग्लिश के वाक्य बनाने के लिए dying to का यूज़ करते हैं। और इसका structure होता है subject plus was were plus dying to plus V one plus object. तो इसका एग्जाम्पल होगा, वह उससे बात करने के लिए तरस रही थी, she was dying to talk to him. इस तरह के वाक्यों में dying to का यूज़ करके इन वाक्यों को इजीली इंग्लिश में बना सकते हैं।